akashvani का ये अहमदाबाद वडोदरा केंद्र है। प्रस्तुत है कार्यक्रम Hindi Jagat. प्रस्तुतकर्ता deepsikha durgapal. Hindi Jagat सुनने वाले हमारे सभी श्रोताओं को मधु का प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, कल है चौदह नवंबर, यानी बाल दिवस। जी हाँ, बच्चों का दिन। बच्चे, जिनकी अपनी एक अलग ही दुनिया होती है और उस दुनिया को समझना या उनकी मनोदशा को समझना इतना आसान नहीं होता। अभिभावकों के करीब होने के बाद भी बच्चे अपनी बात खुलकर कह नहीं पाते हैं और कई बार तो ऐसा होता है दोस्तों कि उन्हें समझ ही नहीं आता कि उनके साथ हो क्या रहा है। बच्चों के कोमल मन मस्तिष्क पर, उनके शरीर पर कभी-कभी कोई काली स्याह रेखाएं खींच रहा होता है जिनका आभास हमें नहीं होता। और ऐसा भी होता है कि बच्चों के यौन शोषण के बारे में ज्ञात होने के बाद भी हम कभी समाज के डर से, कभी इज्जत के डर से और कभी रिश्तों के डर से चुप रह जाते हैं। वैसे तो दोस्तों हम यही चाहते हैं कि ऐसी कोई घटना किसी के साथ ना हो और खास करके बच्चों के साथ तो बिल्कुल भी नहीं हो। परंतु यदि कभी ऐसा कुछ होता है तो अपने बच्चे की बात सुने और यदि बच्चे चुप हैं, कुछ नहीं कह रहे हैं या बच्चे छोटे हैं तो उनके व्यवहार को समझने की कोशिश करें, उनकी चुप्पी के पीछे का कारण पता लगाने की कोशिश करें, उनके संकेतों को समझने की कोशिश करें। और इतना ही नहीं, सरकार द्वारा 2012 में लाए गए POCSO act, protection of children from sexual offences की जानकारी रखें। बच्चों को यौन अपराधों से बचाने के उद्देश्य से यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण अधिनियम बनाया गया है। इसके तहत 18 वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, यदि उनके साथ कोई छेड़छाड़, यौन शोषण या यौन उत्पीड़न किया गया है तो ऐसे मामलों में कार्यवाही की जाती है और अपराधी को सजा दी जाती है। वैसे सजा तो बच्चे को भी मिलती है जिसकी कोई गलती ही नहीं होती। वो बेचारा बच्चा जीवन भर एक बोझ लिए रहता है अपने मन में। जीवन में कितने ही उजाले क्यों ना आ जाएं, लेकिन उसके मन के एक कोने में वो अंधेरा हमेशा घर किए रहता है। आइए आज बाल यौन शोषण पर आधारित पुष्पा जगनानी उर्फ मीरा जगनानी की लिखी कहानी सुनते हैं। शीर्षक है पिंजरा।
एक पिंजरा था। एक नन्ही परी उस पिंजरे में कैद थी। आज राक्षस पिंजरे का दरवाजा बंद करना भूल गया था। परी पिंजरे के दरवाजे से निकलकर बाहर चली आई। राक्षस की कैद से आजाद परी उड़ने के लिए बस पंख फैलाने ही वाली थी और सड़क के उस पार उसे पहले राक्षस की ही तरह डरावनी आंखों वाला कोई दूसरा राक्षस दिखलाई दिया।
उससे बचने के लिए बारह बरस की वो नन्ही परी खुद ब खुद पिंजरे के अंदर वापस चली गई। नन्ही परी के छोटे से घर में उस राक्षस का भी एक शानदार साफ़ सुथरा सजा धजा कमरा था। कमरे के ठीक विपरीत राक्षस की आँखें चमकीली, गहरी और डरावनी थी। जब कभी वो उसके सामने अकेली पड़ जाती, उस वक्त वो राक्षस उसे और अपने चारों तरफ़ नज़र घुमाकर एक ही समय में सब देख लेता था। उसकी आवाज़ भी कुछ वैसी ही दो तरफा थी, बुलंद और रौबदार, पर एकांत में बहुत धीमी हो जाती, जैसे फुसफुस। हाँ उसके होठ, आँख, पूरा का पूरा वो खुद अजीब सा दिखलाई देता था, बहुत डरावना था, बस राक्षस जैसा था, उसे वो बहुत डराता था। अनर्गल कुछ भी समझाने के बहाने उसके शरीर को कभी इधर से पकड़ता और कभी डांट लगाकर पुचकारने के बहाने उधर से छूता और वो समझ ही नहीं पाती थी कि उसके साथ क्या हो रहा है। बस एक अपराध बोध उसके दिलो दिमाग पर हावी रहता, वो गंदी बच्ची है। एक बार माँ ने उसे एक काम के लिए कहा था। एक बार ही क्यों? माँ ने तो उसे कई बार छोटे छोटे वैसे ही काम कहे थे जैसे उस दिन कही थी। सब्ज़ी मंगवानी है, कमरे की टेबल पर पैसे पड़े हैं, परी जल्दी लाकर दो। वो कश्मकश में पड़ गई थी। वो कैसे लाए? वहाँ तो राक्षस बैठा है, अखबार पढ़ रहा है। माँ की फटकार लगाती आवाज़ उसके पैरों को आगे की ओर धक्का दे रही थी। वो नन्ही अच्छी तरह जानती थी, वहीं कोने में टेबल के पास शिकारी बैठा है। ना वो माँ का काम टाल सकती थी और ना रुपये तक जा सकती थी। डर और चिंता के बीच वो झूल रही थी। किसी तरह अपने आप को समेटते हुए बोल पाई थी, ला रही हूँ ना। अपने हाथों में रुपये कस कर पकड़े हुए सदे कदमों से कमरे से निकलकर वो रसोई की ओर वापस चल पड़ी थी। चलते वक्त उसे लग रहा था कोई काला, डरावना, पागल कुत्ता उसका पीछा कर रहा है। कहीं फिर से वो राक्षस फिर से अपने तेज दांतों से उसके कपड़े दबोच लिया तो ओफ नहीं, ऐसा सोचते ही उसके कदमों की रफ्तार बढ़ गई थी और फिर एक दूसरा डर हावी हो गया। कोई पूछ लेगा क्या बात है, ऐसे क्यों दौड़ रही हो, तब जवाब में वो क्या कहेगी। ऐसे मौकों पर डर और घबराहट से परी के होठ आपस में और कसकर चिपक जाते, अपनी तेज चाल को वापस संयमित कर, पर बिना रुके बिना पल गंवाए रसोई में माँ के सामने जाकर वो खड़ी हो गई थी। चेहरे पर आए सारे भाव को संभालते हुए वो अपने हाथ आगे बढ़ा दी। माँ, रुपया। गलती खुद के साथ हो रही थी और मासूम किशोरावस्था मन समझता था उसी ने कुछ गलत किया है।
माँ पूछेगी तो क्या कहेगी? उसे दोषी माना गया तो? नहीं, उसे कुछ नहीं कहना। माँ गुस्सा करेगी, पर उसकी गलती कहाँ है? पर गलती तो है ही उसकी। अभी उस कमरे में उसके साथ जो कुछ हुआ, वो क्या था? पर उसने तो कुछ नहीं किया। हुआ तो उसी के साथ। शायद कुछ गलत, शायद बहुत कुछ गलत हुआ। पर माँ को कैसे और क्या बतलाएगी? उसने, उस राक्षस ने उसके कपड़ों के अंदर उसके साथ उफ, कलेजे में कितनी धक धक हो रही थी, पर ठीक इसके विपरीत चेहरे पर शांत भाव लाने की उसकी कोशिश जारी रही। उसे डर था, माँ कहीं उसका चेहरा ना पढ़ ले। क्या हुआ तुम्हें? ढीठ जैसा भाव लाकर वो, कुछ नहीं। तो फिर यह चेहरा तुम्हारा? नहीं, कुछ नहीं, होमवर्क बाकी रह गया है, मैं पढ़ने जा रही हूँ। अरे किधर जाती हो? रसोई में बहुत काम है, पढ़ाई बाद में कर लेना। राक्षस भी खाने की टेबल पर होगा। यह याद आते ही माँ की पुकार को सुना अनसुना करते हुए तेज कदमों से भागते हुए वो वहां से चली गई। चार पांच दिन मुश्किल से बीते होंगे। हाँ, रविवार की ही तो बात थी। माँ ने कहा था आसमान झुक रखा है, पता नहीं कब झाड़ी चालू हो जाए। जा, जाकर छत से सूखे कपड़े उतार ला। और वो परी मस्ती में झूमते झामते छत पर गई थी। दोनों बाहें फैलाए काले बादलों को बरसने कर रही थी और बस टप से बारिश की एक बूंद उसकी हथेली पर आ गिरी थी। वो कितनी खुश हुई थी उस बारिश की बूंद को देखकर। पर फिर उसे याद आया, उसे रस्सी पर से कपड़े उतारने हैं, देर करी तो कपड़े भींग जाएंगे। कपड़े उतारते उतारते अचानक उसे एहसास हुआ कोई छाया उसके शरीर पर पसरी हुई है। छाया में से कोई हाथ उसे पकड़ने के लिए आगे बढ़ा, पर पता नहीं कैसे और कहां से उसमें आज इतनी ताकत आ गई थी। बेहद तेजी से भागते हुए वो छत की सीढ़ियां उतरने लगी। अब छाया के बदले राक्षस की मिठास भरी आवाज उसका पीछा कर रही थी। मेरी परी कहाँ जा रही हो? सुनो तो, अरे रुको, सुनो, देखो चॉकलेट है मेरे पास। राक्षस अपने हाथों से मौका गंवाना नहीं चाहता था। उसकी दौड़ थमती हुई न देखकर राक्षस गुर्राया, रुको, तुम रुकती हो या मैं मार पड़ेगी तुम्हें, तुम्हें समझ में तब आएगा। पर आज उसे किसी की भी परवाह नहीं थी। वो जानती थी आज वो रुक गई तो नहीं, भागो। एक बार में दो, कभी तीन और कभी चार सीढ़ियां कूदते फांदते वो उतरी थी। उसे यह भी समझ में आ रहा था राक्षस मौका गंवाना नहीं चाहता है। वो भी पूरी ताकत से, पूरी तेजी से सीढ़ियां उतर रहा है, पर उसे इतनी फुर्सत कहाँ थी कि पीछे मुड़कर पता लगाए अभी राक्षस कहाँ तक पहुंचा है। और साथ ही उसका नन्हा सा दिमाग यह भी समझ गया था, पीछे मुड़कर देखते ही उसके कदम डर से रुक जाएंगे। उसकी तेज गति के साथ साथ राक्षस की कदमों की आहट प्रतिपल धीमी होती जा रही थी।
पर वो कहाँ रुकी थी? वो तो सीधे अपने दादी के कमरे के पलंग के नीचे एकदम पीछे अंधेरे में समा गई थी। आज वहां पड़ी धूल उसे गंदगी नहीं लग रही थी और आज छिपकली तिलचट्टे का उसका डर भी उस डर के सामने बहुत छोटा पड़ गया था। अचानक अचानक राक्षस के कदमों की आहट उसके नजदीक आने लगी। पलंग के सामने आकर वो खड़ा हो गया। परी भी पलंग के नीचे पड़े हुए ढेरों सामानों के पीछे से उसे लगातार देख रही थी। उसकी सांसें जैसे कि थम गई थी। आंखों की पुतली बस खुली थी और राक्षस के पैरों का पीछा कर रही थी। वो उसे बेसब्र होकर कमरे में ढूंढ रहा था, पर दादी कमरे में आ गई और उसकी जान बच गई थी। बारह बरस की वो नन्ही परी आज उम्र दराज शहजादी परी बन गई है। खैर, आज भी अभी भी वो उड़ कहाँ सकती है। शहजादी परी की आत्मा कई बार अनबुझे सवालों के जवाब ढूंढती रहती है। उसका क्या कसूर था? उसके साथ ही ऐसा क्यों हुआ? घर वालों को कैसे पता नहीं लगा? निरुत्तर थी वो। आज भी यह जग बाल यौन शोषण से कहाँ अछूता है। ताउम्र एक लड़की सिर्फ लड़की रहती है, भोग्या एक वस्तु। उसे याद है, मां ने उसे कमरे की चादर बदलने कहा था। राक्षस के कदमों की डरावनी आहट सुनकर वो पूरी फुर्ती से अलमारी के पीछे जाकर छिप गई थी। उधर कमरे के बाहर से मां के पुकारने की आवाज आ रही थी। परी जानती थी आज उसकी खैर नहीं है। उस दिन वो करीबन डेढ़ घंटे अलमारी के पीछे खड़ी थी। एक दिन वो राक्षस सोया का सोया रह गया। एक बार तो उसे यह भगवान का चमत्कार लगा, पर तुरंत बाद ही एक डरावना प्रश्न उसे डराने लगा। साथ ही उसके मासूम मन में कितने ही अनसुलझे सवाल, डर, घबराहट उपजने लगे। दादी कह रही थी, जो लोग बदमाश होते हैं वे मरकर भूत बन जाते हैं और भूत भगवान के पास नहीं जा सकते हैं। हाँ, और एक बात नानी ने भी बताया था, भूत कभी भी कहीं भी आ जा सकते हैं। ऐसा सोचते ही परी के प्राण उसके कंठ तक आ गए। मतलब मतलब वो राक्षस मरने के बाद भी इसी घर में रहेगा और अब उसे पता भी नहीं चल पाएगा वो घर के किस कोने में है। उस अबोध भयभीत नन्ही की परेशानी से अनभिज्ञ मां उसे रोते देखकर अपनी छाती से लगाकर कहने लगी, नहीं रो रे परी, वो भगवान के घर चला गया है। पता नहीं भगवान अच्छे आदमियों को इतनी जल्दी क्यों बुला लेता है। मां उसका हाथ पकड़कर तनिक खींचते हुए उसे राक्षस के चरणों में माथा नवाने ले गई और अब वो नन्ही परी राक्षस के चरणों में नतमस्तक थी। धन्यवाद।
बाल यौन शोषण पर आधारित पुष्पा जगनानी की लिखी ये कहानी पिंजरा अभी आप सुन रहे थे। इसी के साथ आज का Hindi Jagat कार्यक्रम अब समाप्त करने की मधु को इजाजत दीजिए। आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। नमस्कार। Hindi Jagat कार्यक्रम का प्रसारण akashvani के अहमदाबाद बड़ोदरा केंद्र से किया गया। प्रस्तुति deepsikha durgapal की।